नमस्कार साथियों, मैं अंतर्राष्ट्रीय लेखक आपका दोस्त Dr Ujjwal Patni बोल रहा हूं। साथियों, उज्जवल पाटनी मोबाइल ऐप को लाखों की तादाद में डाउनलोड करने के लिए आपका शुक्रिया। यूट्यूब पर उज्जवल पाटनी चैनल में हर एक वीडियो को लाखों की तादाद में देखने के लिए आपका धन्यवाद। लेकिन प्रश्न यह है कि आप मेरे वीडियोस को प्रॉब्लम की नज़र से देखते हैं या सॉल्यूशन की नज़र से? आप मेरे वीडियोस को सिर्फ आनंद लेने के लिए देखते हैं या उसमें से ज़िंदगी के रास्ते निकालने के लिए देखते हैं? आप मेरे वीडियो को इसलिए देखते हैं क्योंकि रिलायंस जियो ने आपको डेटा फ्री दे दिया है, या आप मेरा वीडियो इसलिए देखते हैं क्योंकि जीवन में आप कुछ बदलना चाहते हैं। साथियों, जब तक हम कुछ बदलना नहीं चाहेंगे अपने आप कुछ नहीं होने वाला है। नॉर्मली हम सब का फोकस जीवन में अपॉर्चुनिटीज की जगह प्रॉब्लम्स पे, जीवन में सॉल्यूशंस की जगह प्रॉब्लम्स पे। ये मैं अपने अनुभव से कह रहा हूं क्योंकि मैं हर महीने औसतन पचास हजार से एक लाख लोगों से बात करता हूं। साथियों, एक प्रोफेसर एक क्लास में गए, उन्होंने बोर्ड पे एक बहुत बड़ी ड्राइंग शीट लगा दी, बहुत बड़ी। उस ड्राइंग शीट के बीच में एक काला धब्बा लगा दिया और सभी बच्चों से कहा कि इस ड्राइंग शीट में जो दिख रहा है उस पर लिखें। आप आश्चर्य करेंगे, ये असली रिसर्च का हिस्सा है। तीस में से अट्ठाईस लोगों ने उस काले धब्बे के बारे में लिखा, खाली दो लोगों ने उस सफेद शीट के बारे में लिखा। एक इतनी बड़ी शीट में यदि तीस में से अट्ठाईस लोगों का ध्यान एक धब्बे की तरफ जाता है और सिर्फ दो लोगों का ध्यान इतनी उजली व्हाइट शीट की ओर जाता है, तो समझिए फोकस कहाँ है। हर आदमी एक प्रॉब्लम ढूंढने की फिराक में है। एक बार और एक और मजे की बात बताऊं ना, कोई भी सॉल्यूशन ढूंढने की फिराक में नहीं है। एक बार अकबर के दरबार में एक चित्रकार आया फेमस, उस चित्रकार ने एक पेंटिंग बनाई। अकबर ने कहा अद्भुत पेंटिंग है। सारे दरबारी भी हाँ में हाँ मिला दिए, उन्होंने सबने कहा अद्भुत पेंटिंग है, अद्भुत पेंटिंग है, अद्भुत पेंटिंग है। अकबर ने बीरबल से कहा, क्यों बीरबल, तुमको क्या लगता है ये सब जो कह रहे हैं सही है? बोले महाराज ये सब आपका दिल रखने के लिए कह रहे हैं। बोले सिद्ध करके दिखाओ। बीरबल ने बोला ठीक है महाराज। वो पेंटिंग को एक कमरे के अंदर रख दिए। सभी दरबारियों को बोला गया कि भाई जिसको इस पेंटिंग में जो भी प्रॉब्लम नजर आता है, कमरे के अंदर पेंटिंग टंगी है, आप जाइए वहां पे पेन से गोला मार के आ जाइए। कुछ देर बाद एक एक करके सभी दरबारी अंदर गए और बाहर आए, और जब अकबर बीरबल अंदर जाकर देखते तो पेंटिंग गायब हो चुकी थी, उनकी जगह सिर्फ गोले ही गोले थे।
अब बीरबल ने कहा, महाराज, अब एक दूसरा काम करिए, आप इसी पेंटिंग की दूसरी कॉपी को यहाँ रखिए और सभी से कहिए, इस पेंटिंग में जो दोष तुमको नजर आ रहा है उसको सुधार के आओ, और यदि दोष नजर नहीं आ रहा है तो बिना छुए आ जाना। आप अचरज करेंगे, सारे दरबारी अंदर गए और पेंटिंग बिल्कुल फ्रेश रही, एक दाग भी नहीं लगा। कारण, हर आदमी दुनिया में दोष निकालने को तैयार है, हर आदमी दुनिया में प्रॉब्लम देखने को तैयार है, लेकिन एक आदमी सुधारने के लिए तैयार नहीं है। चलती सड़क में कचरे को देख के शिकायत सब करेंगे, लेकिन मौका मिलते ही खुद कचरा फेंक देंगे। गंदगी की शिकायत सब करेंगे, लेकिन मौका मिलते ही खुद वहां पान की पीक थूक देंगे। साथियों, हम सबको प्रॉब्लम माइंडसेट की जगह सॉल्यूशन माइंडसेट में आना होगा। हम सबको उस एक काले धब्बे की जगह बहुत उजली व्हाइट शीट देखनी पड़ेगी। और ये बात आप हजार बार सुन चुके हो, शायद प्रॉब्लम और सॉल्यूशन वर्ड दुनिया के सबसे बोरिंग वर्ड्स में से एक है, लेकिन उसके बाद भी मैक्सिमम लोग सिर्फ प्रॉब्लम देखते हैं। सॉल्यूशन जिस दिन देखने लग जाओगे, जिंदगी बहुत आसान और बहुत सुखमय हो जाएगी। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।